जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं MTTV INDIA. आज बात फ्री FASTag सुविधा की और बात डिजिटल इंडिया को राजस्थान सरकार के कर्मचारी कैसे नाकाम कर रहे हैं उसकी।
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
तो सबसे पहले ये खबर उन लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है जिन्होंने अब तक अपनी गाड़ी में FASTag नहीं लगवाया है। उन लोगों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। केंद्र सरकार अब कई टोल प्लाजा पर इलेक्ट्रॉनिक टोल संग्रह को बढ़ावा देने के लिए फ्री में FASTag लगवाने का मौका दे रही है और अगर आपने FASTag नहीं लगवाया तो आपको दो गुना टोल देना होगा। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के मुताबिक भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने FASTag की लागत सौ रुपये को पंद्रह दिनों के लिए माफ कर दिया है और अब टोल प्लाजा पर अगले पंद्रह दिनों तक FASTag मुफ्त में मिलेंगे। पंद्रह फरवरी से उनतीस फरवरी के बीच NHAI टोल प्लाजा में FASTag लेने पर कोई शुल्क नहीं लगेगा। आपको बता दें कि FASTag लगवाने के लिए आप माई FASTag ऐप और टोल फ्री नंबर एक शून्य तीन तीन पर भी संपर्क कर सकते हैं। यहाँ आपको FASTag के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। इसके अलावा अधिक जानकारी के लिए आप ऑफिशियल वेबसाइट www.ihmcl.com पर भी विजिट कर सकते हैं। और अब बात राजस्थान के उन कर्मचारियों की जिन्होंने मोदी सरकार के डिजिटल इंडिया को नाकाम करने की कसम खा रखी है। सरकारी दफ्तरों में काम करने की प्रक्रिया को ऑनलाइन कर दिया गया है। अधिकारी से लेकर कर्मचारी भी कंप्यूटर लैपटॉप के जरिए काम कर रहे हैं, लेकिन हमारे यहाँ हाजिरी का तरीका सालों पुराना चल रहा है। सरकारी विभागों में आज भी अधिकारी कर्मचारी रजिस्टर में हाजिरी कर रहे हैं। कर्मचारियों को समय पर पहुंचने की पाबंदी नहीं है। हैरानी की बात तो यह है कि शासन सचिवालय और जिला कलेक्टर में भी पुराना ढर्रा अपनाया जा रहा है। इसके लिए सरकार ने वक्त का पाबंद बनाने के लिए सरकारी दफ्तरों में ई अटेंडेंस का सिस्टम अपनाया था। कलेक्ट्रेट हो, स्कूल कॉलेज हो, नगर निगम हो या अन्य कोई सरकारी विभाग, ज्यादातर ने रजिस्टर को अलविदा कहते हुए ई अटेंडेंस का सहारा लिया था। लाखों रुपए की मशीनें खरीदी गई, लेकिन चंद माह बाद ही इन व्यवस्थाओं को ग्रहण लग गया। अधिकारियों कर्मचारियों ने दोबारा रजिस्टर में हाजिरी लगानी शुरू कर दी। वहीं मशीनें जो खरीदी गई थी वह कबाड़ में तब्दील हो चुकी है। जयपुर जिले में 216 सरकारी कार्यालय है, जहां 10,000 से अधिक कर्मचारी काम कर रहे हैं। ऐसे में बायोमेट्रिक मशीन नहीं होने से कर्मचारियों के समय से आने और जाने पर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। गौरतलब है कि कर्मचारियों के समय पर नहीं पहुंचने की लगातार शिकायतों पर प्रशासनिक सुधार विभाग सरकारी कार्यालयों में निरीक्षण कर चुका है। आधे से ज्यादा विभागों के कर्मचारी गायब मिले हैं। इस पर सरकारी कर्मचारियों को नोटिस भी जारी किए गए हैं। ऐसे में सवाल उठता है कि सख्ती के लिए आखिर विभागों में बायोमेट्रिक मशीनें क्यों नहीं लगाई जा रही। प्रदेश भर के सरकारी कार्यालयों की जहां से मॉनिटरिंग की जाती है, उसी शासन सचिवालय में हाजिरी रजिस्टर से हो रही है। कर्मचारियों की सीट पर नहीं बैठने और देरी से आने के मामले में हाल ही एक मामला सामने आया है। प्रशासनिक सुधार विभाग ने कार्मिक विभाग को पत्र लिखकर कहा था कि अधिकारी कर्मचारी सेंट्रल पार्क में घूमते हैं और जनता इंतजार करती रहती है। वहीं जयपुर जिला कलेक्टर का आलम तो यह है कि बार-बार निरीक्षण में कर्मचारी गायब मिलते हैं। हाल ही पिछले दिनों कलेक्टर जोगाराम ने निरीक्षण किया तो बासठ फीसदी कर्मचारी गायब मिले। इससे पूर्व कलेक्टर जगरूप सिंह यादव को भी दौरे में आधे से ज्यादा कर्मचारी नहीं मिले। रजिस्टर जब्त कर नोटिस दिए गए। गौरतलब है कि कलेक्ट्रेट में सालों पहले बायोमेट्रिक सिस्टम लागू किया गया था, लेकिन कर्मचारियों ने विरोध कर उसे हटा दिया। बहरहाल जयपुर के जेडीए और नगर निगम कार्यालयों में वर्तमान में बायोमेट्रिक सिस्टम लागू है। यही नहीं, एसएमएस अस्पताल में भी हाजिरी बायोमेट्रिक से हो रही है। ऐसे में सवाल उठता है कि जनता से जुड़े अन्य विभागों में यह नियम लागू क्यों नहीं है? क्या अधिकारी और कर्मचारियों पर लगाम जरूरी नहीं है? आप भी अपनी राय हमसे शेयर कर सकते हैं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो MTTV India के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंह के साथ मैं ललित खत्री।